बजारू की चाल सबसे पहले शुरूबात करेंगे हम यहाँ पे कैससीड से कम देख रहे हैं कैससीड के डिसेंबर वायदा इस वक्त 4416 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है 4560 का हाई लगा चुका है लगबग पहुन दो फीजदी की करेक्शन है हम ने पीते कारोबारी सब्ता देखा था कि कैससीड का वायदा बजार निकलाता है जिसकी बजा से जो ट्रेडर्स हैं जो निवेशक हैं उनको उमीद जागी थी कि कैससीड में अब अच्छी तेजी बनती नजर आएगी लेकिन आज हफते के पहले कारोबारी दिन देख रहे हैं कि कैससीर का वायदा बजार है वो 6400 के लेवल्स पर कारोबार करता निजर आ रहा है लेकिन 6400 का important support लेवल है कैसर का जब तक 6400 के उपर है कैसर की कीमतों में तेजी का रुख बना रहेगा अभी experts का ऐसा मानना है और जानकारो का ये भी कहना है जो experts है उनकी अभी ये भी opinion निकल के सामने आ रही है कि कैसर की जो export demand ठीक ठागी देखने को मिल रही हाला कि बहुत जादा तेज नहीं है जैसे पिछली बार हमने चाइना की ओर से आते वे देखी थी इस बार कोरुना के चलते चाइना और इंडिया का जो business relations हैं वो उतने जादे देखने को नहीं मिले है जिसकी वज़ा से भारत अपना कैसर चाइना को निरियात नहीं कर पा रहा है हाला कि चाइना की तरफ से डिमांड है लेकिन भारत नहीं कर पा रहा है business relations impact होने के चलते कोरुना की वज़ा से जिसकी वज़ा से इसका असर कैसर की कीमतों पर पड़ता नजर आया हाला कि अगर कैसर की चाइना की डिमांड निकल के आ रही होती और भारत कैसर का निरियात चाइना को कर रहा होता तो कैसर की जो कीमते हैं वो अलग ही कुछ देखने को मिल रही होती जो निवेशक और किसान इस समय कैसर की कीमते जिदनी उमीद कर रहे हैं उनको उससे कई गुना जादा कैसर के भाव मिलते नजर आते अगर चीन की तरफ से अगर भारत चीन को कैसर का निर्यात कर रहा होता लेकिन एक्सपोर्ट डिमांड में थोड़ी गिरावट है लेकिन एक्सपोर्ट अभी भी हो रहा है कैसर ओयल कैसर निल की जो डिमांड है जो एक्सपोर्ट डिमांड है लगाता निरंतर बनी हुई है जिसकी वज़ासे कैसर सीर की कीमतों को आगे जाके सपोर्ट मिलता नजर आ सकता है और घरिल उस तरफ पर भी जो कैसर सीर की जो डिमांड है अब वो दीरे-दीरे कही न कही उटती नजर आएगी हाला कि गुजरात में कैसर के बुआई का जो रगबा है अब वो दीरे-दीरे बड़ता नजर आ सकता है क्योंकि कैसर की जो कीमते हैं पहले की मुकाबले काफी अच्छी बनी हुई है अट्रेक्टिव हैं जो किसानों को अपनी और अट्रेक्ट कर रही है लेकिन इतना भी देखने को नहीं मिलेगा कैसर की बुआई का रगबा क्योंकि कैसर का जो भाव था पिछले साल क्रेश हो गया था जिसकी वज़ा से किसानों ने अन्य फसलों की और रुख करा तो ओवरल रुज़ान अभी कैसर सीर की कीमतों में तेजी वाला देखने को मिलता रहेगा जानकारों के अनुसा कैसर सीर का वैदा बजार में जो अभी इमेरियेट टार्गिट देखने को मिलेगा अभी लगवा हफते दस दिन में वो 6600 का रहेगा 6600-650 का और एक्स्ट्रीम केस में अगर काफी अच्छी तेजी बनती है कैसर सीर की कीमतों में तो अर्सट सो से अर्सट सो पचास तक के भी लेवल्स कैसर सीर की कीमतों में देखने को मिल सकते हैं तो यानि कि overall रुजहान कैसा सीड में अभी तेजी का ही रहेगा, हाला कि कुछ trading sessions में तक consolidation में एक यानि कि सीमितदार में, एक range bound में कैसा सीड की जो कीमते हैं वो trade करती नजर आएंगी, लेकिन overall अगर बात करें overall रुजहान की overview की पूरे कैसा की, तो outlook इसका positive ही है, 25 का ही लगा चुका है, लगवर पौने 2% की correction है, हम देख रहे हैं कि बिनौला खल का December वाइदा 26 ओपर है, और जनवरी वाइदा 27 के उपर ही है, हमने बिनौला खल को 27 के उपर की closing होते वे देखा था, 27 का level touch भी होता वे देखा था, जो जानकर Market Ems TV के माध्यम से लगातार बता रहे थे, कि cotton seed oil के यानि बिनौला खल की जो कीमते हैं, उन में 27 कभी level देखने को मिलेगा, जो की हमें हासिल होता हुई भी नजर आया, लेकिन उसकी बाद से आज देख रहे हफते के पहले कारोपारी दिन, बिनौला खल की कीमतों में उपरी स्थर से एक मुनाफ़ा वसुली देखने को मिली है, लेकिन इसमें गबराने वाली बात नहीं है, बिनौला खल में जो निवेशा के वो निचले स्थर आने का वेट कर रहे थे, कि बिनौला खल में कब नीचले स्थर देखने को मिले और कब वो इसमें खरिदाई की रिणनीती बना कर चले च्योंकि जानकारों की मुताबिक बिनौला खल का जो रुजहान रहेगा आगे जाके तेजी कही रहेगा साल 1222 की मार्च अपरेल तक बिनौला खल को काफी शानदार मुनाफ़द देता हुए नजर आ सकता है दूसरा पोल्टरी की तरफ से बिनौला खल की बांग निकल के सामने आ सकती है तो यानि की इंडुश्रिल डिमार्ड बिनौला खल की देखने को मिल सकती है क्योंकि जो चारा है जो पशुचारे में इस्तमाल किया जाता है हरा चारा उसकी कीमतों में तेजी आई है जिसकी वज़ा से पशुचारा इतना नहीं खिलाया जा रहा है और दूद उतपादन में कमी देखने को मिल रही है और बिनौला खली एक ऐसा उत्पाद है जो दूद की मातरब को ज़ादा बढ़ा सकता है फैट वाला बना सकता है दूद को तो बिनौला खल की जो पोल्टरी डिमांड है जो इंडस्ट्रिल डिमांड है वो निकल के सामने आ सकती है दूसरा जो cotton है cotton की कीमतों में भी आगे जाके तेजी बन सकती है जिसका असर बिनौला खल की कीमतों पर कहीं न कहीं पढ़ता आ सकता है और जो बिनौला खल की कीमतों को आगे तेजी की और लेके जाएगा तो जो immediate target जानगार अभी बता रहे हैं वो लगवग 2800 का बता रहे हैं कि बिनौला खल में फिर से 2800 के लेवल देखने को मिलेंगे और मार्च 2022 तक मार्च अपरेल 2022 तक यानि कि लगवग 5-6 महीनों में बिनौला खल 4000 का भी लेवल दिखा सकता है बिनौला खल अभी इतनी तागत रखता है हमारे जो एक्सपर्ट हैं केडिया अडवाईजरी के डिरेक्टर अजे केडिया उनके मुताबिक बिनौला खल मार्च अपरेल 2022 तक 4000 का भी लेवल दिखा सकता है तो बिनौला खल में लंबी अवदी में भी खरीदारी में रहा जा सकता है बात करें यहां से अगर धनिय की तो धनिय का डिसेंबर बाद देख रहे हैं पिचा सी सो चालिस पर ट्रेड करता नजर आ रहा है डाई फीसदी की करेक्शन है और अठा सी सो बीस का हाई लगा चुका है धनिय की कीमतों में हमने बीते कारवारी सप्ता अच्छी तेजी आते देखी थी 9100 के भी उपर लेवल्स देखने को गई मिले थे धनिय के और धनिय का कैरियोवर स्टॉक कम बताय जा रहा है सो इंका भी जो आखने हैं वो भी कम ही बताय जा रहे हैं काफी अच्छी बनी हुई है जिसकी वज़ा से देने की कीमतों में आगे जाके तेजी देखने को मिल सकती है अभी हाल फिलाल में वायदा में उपरी स्तरु से इसको मुनाफ़ा वसुली कह सकते हैं प्रफिट बुकिंग बनती नजर आई है जिसकी वज़ा से आज बिनौला खल हाज अफते के पहले कारोबारी दिन कुछ नरमी के साथ ट्रेड होता नजर आ रहा है और अभी ये जो नरमी है धनीय की कीमतों में अभी ये कुछ दिनों तक और जारी रह सकती है कुछ ट्रेडिंग सेशन्स और दिने की कीमतों में जो नरमी वाला रुख है वो जारी रह सकता है लेकिन निचले स्तर आने पर आपको घरवराना नहीं है निचले स्तर पर खरीदारी के मौके ढूणने है और धनिय की कीमतों में काफी अच्छे लेवल्स भी लंबी अवदी की बात करूँ अगर तो तब भी देखने को मिल पाएंगे 2022 में धनिया 12,000 तक की भी लेवल्स दिखाने की तागत रखता है ऐसा केडिया एडवाईजरी के डिरेक्टर अजे केडिया का कहना है अजे केडिया की मुताबी धनिय की कीमतों में काफी अच्छी तेजी देखने को मिल सकती है मसालों में धनिया 2022 में काफी अट्रेक्टिव लग रहा है और उन कमूरिटीज की लिस्ट में शामिल हो सकता है जो 2022 में अच्छा मुनाफ़ा देती नजर आ सकती है तो अभी short term के लिए धनिये में नर्मी वाला रुजान देखने को मिलतर रहेगा लेकिन धनिये में निचले स्थरों से फिर से खरीदारी बनेगी जो की धनिये की कीमतों को उपर में तेजी की और लेके जाएगी और जो हमने levels आते वे देखे हैं ये 9000-9100 के ये एक बार फिर से अभी नर्मी के बाद देखने को जरूर मिलेंगे बात करें यहां से अगर अब जीरे की तो जीरे के डिसेंबर बाद देख रहे हैं 5750 पर ट्रेड कर रहा है 16100 का ही लगा चुका है आदे फिस्दी की करेक्शन है जीरे की कीमतों को हमने 1666650 तक जाते वे देखा है फिर वहां से अचानक से एक मुनाफ़ा वसूली बनती नज़र आईए प्रॉफिट बुकिंग बनी है जो की अभी हफ़ते के पहले कारोबार दिन 5750 पर रुकी है लेकिन जानकारों के अनुसार अभी यह जो मुनाफ़ा वसूली है जीरे की कीमतों में यह और जारी रह सकती है और जीरे की कीमतों को 5200, 5300, 5400 तक नीचे में लेके जा सकती है तो जीरे में अभी आपको और नीचे के लیवल्स देखने को मिल सकते है लेकिन जीरे का केरी वर स्टॉप कम बताया जा रहा है और जो एक्सपोर्ट डिमांड है जीरे की वो काफी ज़ादा देखने को मिल सकती है जनवरी 2022 और फरवरी 2022 में केड़े एडवाईजरी के डिरेक्टर अजे केड़े की मुताबिक जनवरी 2022 और फरवरी 2022 ये दो महीने जीरे के लिए ऐसे रहेंगे जिनमे जीरे में जीरे की जो कीमते हैं वो अपने पीक पर होगी टॉप पर होगी और काफी अच्छे लैवस देखने को मिल सकते हैं रिकॉ अबी अवदी में जैसे कि मैंने आपको बताया कि अभी जनवरी 2022 और फरवरी 2022 में निर्यात मांग काफी जोरो पर रहेगी जीरे की खाड़ी देशों को यूरोप कंट्रीज में और अरबिक कंट्रीज में जिसकी वजा से जीरे की जो कीमते हैं उपर में अजे केड़े की म ता jeśli में जीरे में आता वा देख पाएंगे तो ओवरॉल रुजान जीरे में भी हाल फिलाल में तेजी का ही बना रहेगा त्रेडिंग सेशन को यह नरभी जारी रहेगी लाल निशान पर आपको जीरे देखने को मिलता रहेगा हो सकता है कीमते हैं अभी और नीचे में 708 पर trade करता नजर आ रहा है, 7662 का ही लगा चुगा है, आदे एक फीजदी की correction है, हम देख रहे हैं कि आज हल्दी की कीमतों में एक फीजदी की correction देखने को मिल रही है, बीते कारोवारी सप्ता हमने हल्दी की कीमतों को 8000 तक जाते वे देखाता है, लेकिन फिर वहां से correction बनी क्योंकि वहां पर कीमते सस्टेनिन नहीं हो पाई, आपको बता दें, जो बीते कारोवारी सप्ता में वाइदा बजार में हमने हल्दी की कीमतों में 8000 का स्थर चूते देखाता हल्दी को, उसके कुछ कारण है जो मैं आपके साथ share करना चाहूँगा, पहला तो ये कि south में, डक्षिण में यानि की बारिश हुई थी, जिसकी वजासे फसलों को काफी नुकसान पहुचाता हल्दी की जो quality है वो impact होती नजर आई थी, जिसकी वजासे हल्दी की कीमतों को काफी नुकसान पहुचाता, लेकिन जहां पर फसले खराब हुई थी, नुकसान हुआ था का जो कहरी वो स्टॉक है वो काफी अच्छा गासा है और सोइंग के जो आंकड़े हैं वो भी ठीक ठाकी है जिसकी वज़ासे हल्दी में एक बार फिर से नर्मी वाला रुजान यानि की एक सीमित दारे वाला रुजान एक रेंज बाउंट एक्टिविटी वाला रुजान फि भी कुछ और गिरती नजर आ सकती है तो हल्दी में जब तक कोई अच्छी निर्यात मांग निकल के सामने नहीं आ जाती एक्सपोर्ट डिमांड निकल के सामने नहीं आ जाती तब तक हल्दी की कीमतों में ऐज़े ही नर्मी वाला रुजान देखने को मिलता रहेगा No doubt कि winter season है हल्दी की consumption जो खपत बढ़ जाती है लेकिन export demand हल्दी की कीमतों में तेजी का एक मुख्य कारण भी बनती नज़र आगी क्योंकि घरेल उस तरपर हल्दी का carry-over stock और जो बुवाई है वो जादा है अगर निर्यात मांग जादा अच्छी आती है तो हल्दी की कीमते हम ठीक ठाक जाते देखेंगे वरना हल्दी की जो कीमते हैं वो as it is एक range bound में trade करती नज़र आती रहेंगी मसालों के बाद बात करें यहाँ से अगर अब गौर complex की तो हम देख रहें हैं गौर गम का डिसेंबर वज़ेदा दस हजार एक सो बाऱा पर trade कर रहा है दस हजार चेसो असरेट का ही लगाच चुकर है, पाँच फीज़दी का निचला सरक्ट है, पाँच फीज़दी का लोवर सरक्ट है वहीं ग्वार सीड का डिसेंबर बाद देखने हैं 5731 पर ट्रेड कर रहा है 5950 का ही लगा चुका है और साड़े तीन फीजदी का लोवर सरकीट हम देख रहे हैं कि आज हफते के पहले कारोबारी दिन जैसा कि ग्वार में क्लोजिंग होते होते लोवर सरकीट लगा आज हफते के पहले कारोबारी दिन ग्वार में वही गिरावट अभी वी जारी है ग्वार गम में पांच फीजदी से जादा का लोवर सरकीट और ग्वार सीट में साड़े तीन फीजदी का लोवर सरकीट निचला सरकीट लगता नजर आ गया है जो experts हैं वो लगातर यहीं बता रहे हैं कि गवार में technically अगले कारुबारी सब्ता ऐसा हो सकता है ऐसा हो सकता है कि गवार गम और गवार सीट में technically कह रहा हूं मैं कि technically कुछ हलकी फुलकी बड़ बनती नजर आए लेकिन उन पर खरीदारी की सला बिलकुल भी नहीं दे रही है निवेशक जो हमारे experts हैं उनका यही कहना है कि गवार में अभी उपरी स्थरुपर अगर आप बिक्वाली कर सकते हैं तो बिक्वाली करके जरूर चल दें अगर आपको चाल मिलता है वरना यह जो कीमते हैं यहां से अभी और ज़ादा नीचले स्थर पर गहराने वाली है हो सकता है गवार गम 10,000 से भी जादा नीचे जाए 9,000, 9,500 ऐसे भी जो कीमते हैं वो आती दिख जाएं तो कोई बड़ी बात नहीं होगी यहीं से बात करें गवार सीड की तो गवार सीड में भी हमने 57,000 का लेवल आज देख लिया है अगर नीचे में 54,500, 56,000 तक का भी लेवल दिख जाएं गवार सीड में तो भी कोई बड़ी बात नहीं होगी हाला कि गवार गम के जो fundamental से मजबूत हैं क्योंकि गवार का जो production है पिछले साल की मुकाबले इस बार कम ही रहने वाला है और जो export demand है वो भी ठीक ठाकी है लेकिन जो crude prices में यानि कच्चे तेल की कीमतों में जो गिरावट देखने को मिली है अचानक से उसका असर कहीं न कई गवार की कीमतों पर पड़ता नज़र आ रहे जिसकी वज़ा से हम गवार में ये गिरावट बनती देख रहे हैं और दूसरा अब गवार की जो मंदी तेजी है अब वो production पर इतनी depend नहीं करिये जितने की अब demand पर हो लिए है अब गवार के जो fundamental तो धीरे धीरे demand की और shift होते नज़र आ रहे हैं क्योंकि अगर production कम भी है और demand किसी particular चीज़ की है ही नहीं तब भी उसकी कीमते नरम ही रहेंगी लेकिन production कम है demand जोरो पर है तो कीमते उचल जाती हैं तो अभी इस पी demand पर भी असर पड़े जो गवार है उसकी demand पर भी काफी जादा depend करेगा कि आगे जाके गवार की कीमते क्या रहेंगी लेकिन अभी overall रुजान गवार गम गवार सीड में गिरावट वाला ही रहेगा उपर इस तरुपर बिकवाली करके चलना अभी सही रहे तो ही जादा better रहेगा बात करें यहां से अगर अब सोयबीन की तो सोयबीन के डिसेंबर वादा देख रहे हैं कि 6306 पर ट्रेड करता नजर आ रहे है 650 का ही लगा चुका है 6% की गिरावट सोयबीन के अंदर बंती नजर आ रहे है हम देख रहे हैं कि आज हफ़ते के पहल कारोबारी दिन सोयबीन का वैदा बजा 3606 पर ट्रेड करता नजर आ रहे है 6 physical lower circuit सोयबीन की कीमतों में आज हम देख रहे हैं शाम के कारोबारी सत्र होते होते हैं सुबा के मुकाबले शाम में सोयबीन की कीमतों में ज्यादा गिरावट बंती नजर आ रहे हैं आपको बता उसे मुनाफ़ वसुली ज्यादा देखनी को मिली इसका रीजन ये है कि जो सटोरिये हैं अब वो वायदा में भी एक्टिव हो गए हैं खासकर कि अब सोयबीन को लेकर तो उपर इस तरों से वो मुनाफ़ वसुली करते नजर आ रहे हैं क्योंकि बुगाई के समय सटोरियो को इतना ज्यादा टाइम नहीं मिलाता कि ज्यादा मुनाफ़ कमा पाएं इसलिए अब सटोरी एक बार फिर से एक्टिव हो गए हैं चालो हो गए हैं सोयबीन वायदा में उपर इस तरों से मुनाफ़ वसुली लगातार कर रहे हैं क्योंकि सोयबीन अब हम ऐसा fundamental नहीं बिता जाए भले ही जो production है उसके आंखड़े जादा बताए गए हो 119 लाक्टन का आंखड़ दिया गया हो लेकिन इस बात को भी हमें नहीं भूलना चाहिए कि सोयबीन की जो फसले हैं महराष्ट में मंद्य परदेश में और अन्यराज्य में बड़े पैमाने पर बड़े स बेसिस के बेसिस पर आगे मंद्य तेजी तै हो पाएगी लेकिन अभी हाल फिलाल में वायदा में आज हम देख रहे हैं कि 6900 के बाद 6300 तक दाम जाते सीधे नजर आए हैं लवक 600 पॉइंट की गिरावट बनी है सोयबीन की कीमतों के अंदर और जो निवेशक हैं वो सोयब सोयबीन का उतपादान लगबग सोपा ने 119 लाक्टन रहने का अनुमान जताया है लेकिन बारी बारी से फसले खराब भी हुई है दूसरा इंटरनेशनल मार्किट में सोयबीन की जो इस्तमाल है सोयबीन का इस्तमाल वो जादा बढ़ गया है फॉर एग्जामपल एग्ज सोयबीन का इस्तमाल किया जा रहा है जिसकी वज़ा से सोयबीन का इस्तमाल जादा बढ़ गया है अमेरिका में मांग जादा बढ़ गई इस्तमाल जादा होने से और जादा इस्तमाल होने से जादा मांग बढ़ने से कीमते भी जादा बढ़ गई है तो इंटरनेशनल मार् आठ हजार तक भी बिक्ती नजर आई है तो जिस दाम की उमीद किसान कर रहे थे कि उन्हें इतना मिल जाए तो अब वो अच्छे दिन सोयबीन किसानों के लिए आना शुरू हो गए हैं लेकिन एक सोचने वाली बात ये भी है कि जब किसानों ने दस हजार रुपे प्रती कु अगर इन सब को जोड़ा जाए और अगर किसानों को सोयबीन के 10,000 रुपे कुइंटल दाम भी मिले तब भी किसानों की लागत नहीं निकल रही है तो किसान यही समझ के सोच समझ के अभी इसलिए अपनी सोयबीन को होल्ड कर रही हैं रोक कर चल रही हैं जिससे कि उनकी सो अगर आपको 10,000 की चीज खरीद कर अगर आप 8,000 कमा रही हैं तो वो कोई फायदा का सौधा साबित नहीं होगा बल्कि आपको उल्टा नुकसान ही होगा तो जो जानकार हैं जो एक्सपर्ट्स हैं वो सोयबीन किसानों को अभी सोयबीन को लगबग 1-2 महिने तक होल्ड कर के चलने की सला दे रहे हैं कि सोयबीन किसान अपनी सोयबीन को अभी होल कर ले अभी और रोक ले मंडियों में ना लेकर रहे हैं आवके कम होंगी डिमांड बढ़ेगी और कीमते ऊपर में जाएगी तब सोयबीन किसान फिर अपनी धीरे-धीरे करके मंडियों में अपनी सो बिल्कुल भी नहीं है इसलिए ये बड़े लेवल्स पर भी उची दरों पर भी बड़ी कीमतों पर भी सोयवीन की जो खरीद है वो लगातार कर रहे हैं अगर ये उचे इस तरुपर खरीद नहीं करेंगे सोयवीन की तो इनके प्लांटों पर भी ताला लगता नजर आ सकता ह है तो किसानों से यही आगरे कर रहे हैं अभी जानकार की अपनी सोयवीन अभी और रोक लें थोड़ा और होल करके चलें जिससे की आगे दामों में आपको और तेजी मिले तो यह था एक छोटा सा क्रिशी फसल बजार का अपडेट की शाम के कारोबारी सतर में कौन सी क्रिशी फसल किस वहाप पर ट्रेड करती नजर आ रही है और उन पर जानकार की क्या राय है आगे जाके किस क्रिशी फसल में मंदी तेजी बनती नजर आ सकती है और क्या लेवल झाल झाल